पिपलिया मंडी क्षेत्र में अधिक समय से रूठे मानसून से फसल सोयाबीन, उड़द, मक्का, मूंगफली सूखने की कगार पर पहुंच गई थी, जिससे किसानों के चेहरों पर चिंता की लकीरें दिखने लगी थी। पानी नहीं मिलने से फसल के पत्ते पीले पड़ गए थे। वहीं मच्छर व इल्लियों के अटैक होने से किसानों के सामने आर्थिक संकट भी गहरा रहा था। पानी नहीं मिलने से किसानों के साथ साथ आमजन भी टोने टोटके के साथ इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए शिव मंदिरों में अभिषेक व भजन कीर्तन, हनुमान चालीसा जैसे धार्मिक आयोजन किए जा रहे थे। शनिवार को अचानक मौसम बदला और दोपहर में दो बजे से ढाई बजे तक अमृत वर्षा के रूप में बारिश हुई, जिससे खरीफ फसलों को मानो नया जीवनदान मिल गया और क्षेत्र में हुई अच्छी बारिश को लेकर गांव कचरिया चंद्रावत ग्रामीणों द्वारा बालाजी पहुंचे और इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए इंद्रदेव और सावलिया सेठ के जयकारों के साथ अभिषेक कर हवन पूजन पाठ भजन कीर्तन कर आरती उतारी गई, जिससे गांव के सैकड़ों महिलाएं पुरुष शामिल हुए। मल्हारगंज से ईश्वर पवार की रिपोर्ट।